India और बांग्लादेश के बीच तीन मैचों की टी सीरीज का रोमांच शुरू हो चुका है। Gwalior के Madhavrao Scindia Cricket Stadium में खेले गए पहले टी मैच में Team India ने जबरदस्त जीत हासिल की। इस मैच में इंडियन टीम ने बांग्लादेश को करारी शिकस्त देकर उन्हें कड़ा सबक सिखाया। वैसे तो इस मैच में सूर्या की सेना के हर एक जाबाज ने बांग्ला टाइगर्स को हराने में अपना खास रोल अदा किया, लेकिन इनसे Team India के star allrounder player Hardik Pandya का जलवा अलग रहा। इस स्टार ने खतरनाक अंदाज में बैटिंग कर बांग्लादेश के बॉलर्स की हवा निकाल दी। हार्दिक बैटिंग करने के दौरान इतने खतरनाक दिख रहे थे कि ताबड़तोड़ शॉट खेलते हुए उनका बल्ला हाथ से छूटकर हवा में उड़ता हुआ दूर चला गया। जी हाँ, हार्दिक का बल्ला हवा में ऐसा उड़ा कि मानो लगा कि बॉल हवा में उछली हो। बल्ला हवा में और बॉल बाउंड्री लाइन के बाहर जा चुकी। जी हाँ दोस्तों, ये नज़ारा Team India की बैटिंग के बारहवें ओवर में दिखा, जहां इंडियन टीम जीत के करीब पहुंच गई थी। बारहवें ओवर की चौथी बॉल Taskin Ahmed ने डाली। हार्दिक बॉल पर टूट कर खेल रहे थे। इसी दौरान ताबड़तोड़ शॉट खेलने के चक्कर में hardik pandya के हाथ से bat छूटा तो वो हवा में उड़ गया। बल्ला उड़ते हुए square leg अंपायर की तरफ गया। गेंद बल्ले से लगने के बाद backward poin की तरफ गई। वहां मेहदी हसन मिराज फील्डिंग कर रहे थे। उनका ध्यान गेंद से ज्यादा तो उड़ते बल्ले की तरफ था। जब तक वो गेंद रोकने के लिए रिएक्ट करते, वो उनके पास से ही बाउंड्री लाइन के बाहर चली गई। ये कमाल का नजारा था। bat के हवा में उड़ने के चक्कर में फील्डर तक चक्कर में पड़ गए और इसकी अगली ही बॉल पर हार्दिक ने विनिंग सिक्सर लगाकर Team India को जीत दिला दी। हार्दिक के हवा में उड़े bat को लेकर आपका क्या कुछ कहना है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करिएगा।